अम्बेटकर वादी पत्रकारिता को आगे बढ़ाएं अपना खुद का नेशनल बहुजन मीडिया खड़ा करने के लिए दश्शूद्र की आर्थिक मदद करें आप स्क्रीन पर दिये गए अकाउन नंबर में सीधे अपनी आर्थिक मदद भेज सकते हैं इसके अलावा यूपी आई, पेटियम, फोन पे और गूगल पे के जरिये भी आप हमारी मदद कर सकते हैं आपकी ये छोटी सी मदद एक बड़े मिशन को कामियाब बनाने में अहम भूमी का निभाएगी जैभीन बाबा सहब डॉक्टर अम्बेड करके पचास महन विचार पुरुष नश्वर है और विचार भी एक विचार को प्रसार की उतनी ही आवशकता है जितनी एक पौधे को पानी की आने था दोनों सूख और मर जाएंगे धर्म निर्बेक्ष राज्य की अवधारणा पश्चिन की उदार प्रजातांत्रिक परंपरा से प्राप्थ होती है राज्य निधी दुआरा संचालित किसी भी संस्था का इस्तेमाल धार्मिक शिक्षा के उदेश्य के लिए नहीं किया जाएगा चाहे वह धर्मिक शिक्षा राज्य या किसी अन्य संस्था दुआरा दी गई हो एक इतिहासकार जो इतिहास का जन्म दाता है महानकारियों का सनरक्षक, गुम्नामी का दुश्मन, अतीद का गवाह, हविश्य का निर्देशक है सठीक, एमांदार और निश्पक्ष होना चाहिए जुनून से मुक्त, मतलब, भय, असंतोश या सनेह से निश्पक्ष और सच के प्रती वफातार होना चाहिए आपको अपनी गुलामी संग खत्म करनी होगी भगवान या एक महमाना उपर इसके उन्मूलन के लिए निर्भर ना रहें याद रखें कि संख्या नुसार लोगों का बहुमत में होना प्रयाप्त नहीं है सभलता पाने और बनाये रखने के लिए उन्हें हमेशा सतर्ग, मजबूत और स्वाभी मानी रहना होगा हमें स्वयम अपनी राहों को आकार देना होगा हिंदू धर्म में विवेक, कारण और स्वातंत्र सोच के विकास के लिए कोई गुंजाईश नहीं है धर्म अंतर नहित्मूल विचार व्यक्ति के आध्यात्मिक विकास के लिए एक माहौल बनाने के लिए है इस स्थिती में यह स्पष्ठ है कि आप हिंदू धर्म में अपने व्यक्तित्व का विकास नहीं कर सकते है मेरी राजनीती का आधार इस प्रस्ताव में नहित है कि अच्छूत हिंदूओं का एक उपविभाजन या उपधारा नहीं है और वे भारत के राष्ट्री जीवन में एक अलग और विशिष्ट तत्व है लोगतंत्र सरकार का एक रूप नहीं है बलकि समाजिक संगठन का एक रूप है लोग और उनके धर्म का न्याए समाजिक नेतिक्ता के आधार पर समाजिक मानकों के दुआरा किया जाना चाहिए किसे अन्य मानक का कोई अर्थ नहीं है यदि मैंने समविधान का दुरुपयोग होते पाया तो इसे सबसे पहले जलाने वाला मैं होंगा मैं समविधान को व्याहवारिक मानता हूँ यह लचीला है और इतना मजबूत भी कि यह राष्ट को शांतिकाल और युद्ध दोनों समय में एक साथ रख सकता है वास्तों में अगर मैं ऐसा कहूं कि अगर नए समविधान के तहत कुछ खलत हुआ तो इसका कारण यह नहीं होगा कि हमारे पास एक बुरा समविधान था हमें यह कहना होगा कि मनुष्य बुरा था समानता एक कल्पना हो सकती है लेकिन फिर भी एक शास्तिके सिधान्त के रूप में इसे स्विकार करना चाहिए जीवन लंबा होने की बजाए माहान होना चाहिए एक सफल क्रांती के लिए वहां असंतोष प्रयाप्त नहीं है राजनीतिक और समाजिक अधिकारों की न्याय, आवशक्ता और महत्वता का एक कहरा और पूरी तरहां से द्रड़ विश्वास होना आवशक है अधिकार तभी वास्त्विक है जब उपाए उनके साथ है यदि पीडित व्यक्ति को अपने अधिकारों पर हुए आकरबन पर सहारा लेने के लिए कोई कानूनी उपाए नहीं है तो ऐसे अधिकार देने का कोई लाब नहीं है लोकतंत्र केवल सरकार का एक रूप नहीं है यह मुख्य रूप से संयुक्त संप्रेशित अनभव के जुड़े रहने की एक विधा है यह अनिवारे रूप से हमारे साथी मनुश्यों के परती सम्मान और शर्था का एक द्रिश्टी कौन है जहां कानूनी अर्थों में कोई गुलामी नहीं है वहां भी यह स्थिती उत्पन होती है जाती विवस्था के रूप में यह पाया जाता है कि कुछ लोग नर्धारित आजी विकाओं पर जाने के लिए मजबूर है जो उनकी अपनी पसंद नहीं है रिहास से पता चलता है कि जहाने दिखता और अर्थशास्त्र संघर्ष में आते हैं जीत हमेशा अर्थशास्त्र की होती है नहित स्वार्थों को स्वेच्छा से वापस लेने के लिए कभी नहीं जाना गया है जब तक कि उन्हें मजबूर करने के लिए परयाप्ट बल ना हो हर मनुश्य के जीवन का एक दर्शन होना आवशक है हर किसी के पास एक मानक होना आवशक है जिसके द्वारा वह अपने आचरण को माप सके तथा दर्शन कुछ होर नहीं बलकि मापने के लिए एक मानक है भारतिये आज दो अलग-अलग विचारधाराओं से संचालित होते हैं उनके राजनितिक आदर्श सम्विधान की प्रस्तावना में नहित स्वतंतरता समानता और भाईचारे के एक जीवन की पुष्टी करता है उनके धर्म में समाहित उनके समाजिक आदर्श इससे इंकार करते हैं जिस प्रकार पानी की एक बूंद समुद्र में मिलकर अपनी पहचान खो देती है उसके विपरीद समाज में रहकर मनुष्य अपनी पहचान नहीं खोता मनुष्य का जीवन स्वतंतर है वह सिर्फ समाज के विकास के लिए पैदा नहीं हुआ है बलकि उसके स्वेम के विकास के लिए हुआ है बाउद धर्म के मौलिक से धांत सुतंतरता, समानता और भाई जारा है बाउद धर्म शुद्रूं का धर्म कहा जाता था केवल एक ही विक्ति था जिसने अलगावाद और असपरशता के खिलाफ अपनी आवाज उठाई और वे बुद्ध थे हमें यह सुविकार करना शुरू करना होगा कि भारतिय समाज में दो बातों का पून अभाव है इन में से एक समानता है समाजिक स्तर पर एक भारत ऐसा है जो श्रेनी बध आसमानता के सिधान्तों पर आधारित है इसका अर्थ कुछ के लिए पद्दोनती और कुछ के लिए गिरावट है आर्थिक्स्तर पर हमारे पास एक समाज है जिसमें कुछ के पास विशाल खजाना है जबकि ज्यादा तर घोर गरीबी में रहते हैं जादी के विनाश की दृष्टी से संतों के संघर्ष का समाज पर कोई परभाव नहीं था एक विक्ति के मूल्य स्वैमसिद्ध और स्वैमसपष्ट है यह उसे भगती करने से नहीं आये है संतों ने इस बात को स्थापित करने के लिए संघर्ष नहीं किया इसके विब्रीद उनके संघर्ष का दलित वर्ग पर बहुत अस्वस्थ परभाव पड़ा है इसने ब्रामनों को उन्हें चुप कराने का बहाना दे दिया है कि अगर वे सम्मान पाना चाहते हैं तो उन्हें चोखा मेला का दरजाब प्राप्ट करना होगा यह शरारत हिंदू शास्त्रों द्वारा परचारित की गई कि उच्च वर्गों की सेवा करके शूद्र मोक्ष को प्राप्ट करता है अस्परशता खुलामी की एक और पद्वी है कोई जाती अपने आत्म सम्मान को नश्ट करने से नहीं उट सकती है यदि आप वास्तों में अच्चूतों का उत्थान करना चाहते हैं तो आपको उनसे समाजिक व्यवस्था में स्वतन तरनागरी के रूप में वहवार करना होगा और उन्हें अपने भागे को रूप देने की आजादी देनी होगी मैं भगवत गीता में प्रतिपादित हिंदू समाजिक दर्शन को नकारात्मक रूप में अस्विकार करता हूँ मेरे फैसले में यह कबिल के दर्शन की एक क्रूर विक्रती है जो सांख्य दर्शन के त्रिगुण पर आधारित है और जिसने जाती विवस्था की वर्गिकरत आसमानता को हिंदू समाजिक जीवन का कानून बनाया है समवेधानिक नैतिकता एक प्राकरतिक भावना नहीं है यह अभी लाई जानी है हमें यह महसूस करना होगा कि हमारे लोगों को अभी भी सीखना है भारत में लोकतंत्र भारती जमीन पर सिर्फ एक परत है जो अनिवारे रूप से अलोकतांत्रिक है मनुष्य नश्वर है हर किसी को कभी न कभी मरना है लेकिन मनुष्य को अपने जीवन में आत्म सम्मान के बहाना दर्शों को सम्रद्ध बनाने और स्वल्म के जीवन को बेहतर बनाने का फैसला करना होगा हम दास नहीं हैं एक बहादूर विक्ति के लिए आत्म सम्मान से रहित जीवन जीने की तुलना में और अधिक शर्मना कुछ नहीं है भारत में भक्ती या भक्ती मार्ग या नायक भक्ती राजनीती में जो हिस्सा आदा करती है वह दुनिया के किसी भी अन्य देश के राजनीती के मुकाबले अतुल्ले है धर्म में भक्ती आत्मा की मुक्ती के लिए एक मार्ग हो सकता है लेकिन राजनीती में भक्ती या नाएक भक्ती यकीनन ख्रण करने के लिए और अंतता तानाशाही करने के लिए एक मार्ग है अस्प्रश्टा ने अचुदों और हिंदों को बर्बाद कर दिया है और आखिरकार राष्ट को भी यदितलित वर्ग अपने आत्म सम्मान और सुतंतरता की प्राप्टी करे तो वह केवल अपनी खुद की प्रगती और स्मृध्धी के लिए ही नहीं अपी तु अपनी महनत बुद्धी और साहस से राष्ट की शक्ती और स्मृध्धी के लिए भी योगदान करेगा वर्दमान में अस्परशिता के कलंग का मकाबला करने में अचितों की जबरदस्ट उर्जा को नश्ट होने से बचाना आवशक है यह उनके द्वारा उनके पूरे रेश में शिक्षा और संसाधनों के विकास को बढ़ावा देने के लिए लगानी होगी जाती अंतर राज्जी रात्री भूज वैं अंतर जाती विवाह के आवारा उदाहरणों दुआरा समाप्त नहीं की जा सकती जाती मन की एक अवस्था है यह मन की एक बिमारी है हिंदू धर्म की शिक्षाएं इस रोग का मूल कारण है हम जाती वाद का अभ्यास और अस्पश्रता का पालन करते हैं क्योंकि हिंदू धर्म में ऐसा करने के लिए हमें निर्देश दिये गए हैं एक कड़वी चीज को मिठाई नहीं बनाया जा सकता किसी का भी स्वाद बदला जा सकता है लेकिन जहर अमरत में नहीं बदला जा सकता मुझे सबसे बड़ा जटका इस बात का है कि मेरा समुदाए अभी भी अपमान की स्थिती को इसलिए स्विकार करता है क्योंकि जाती के हिंदू अभी उन पर हावी है आपको अपने स्वेम के बल पर भरोसा करना होगा आप इस थारणा को जखचोर कर समाप्ट कर दू कि आप किसी भी तरहां से किसी भी समुदाए से नीच हो भारत में अलब संखेकों ने राजभक्ती पूरवक भहमत के शासन को स्विकार कर लिया है जो मूल रूप से एक सामपरदाएक भहमत है और एक राजनितिक भहमत नहीं है भहमत को अपने करतवे का एहसास करना है कि उसे अलब संखेकों के खिलाफ भेदभाव नहीं करना है अल्प संख्यक रहेंगे या नहीं यह बहुमत की इस आदत पर निर्भर करेगा जिस पल बहुमत अल्प संख्यक के खिलाफ भेदभाव की आदत छूड़ देगा अल्प संख्यकों के मौजूद रहने का कोई कारण नहीं रहेगा वे गायब हो जाएंगे क्यों एक मानव शरीर मृतक बन जाता है इसका कारण है कि जब तक मानव शरीर पीड़ा से मुक्त नहीं है मन खुश नहीं हो सकता है यदि एक व्यक्ति में उच्साह का अभाव है तो उसका शरीर या मन मृतक हालत में है विक्ति में से उत्साह कौन निकालता है यदि कोई उत्साह नहीं है तो जीवन कठिन परिश्रम हो जाता है घसीटने के लिए एक बोज मात्र यदि उत्साह नहीं है तो कुछ भी हासिल नहीं किया जा सकता है एक व्यक्ति की और से उत्साह की इस कमी का मुख्य कारण उसकी तरकी करने का अवसर प्राप्त करने की आशाक होने से है निराशा से उत्साह की कमी हो जाती है ऐसे मामलों में मन मर्तक हो जाता है उत्साह कब आता है जब वह ऐसे माहौल में सांस लेता है जहां उसे अपने श्रम के लिए वैध इनाम मिलने का विश्वास होता है उसके बाद ही वह एक उत्साह और प्रेरणा से स्मरध महसूस करता है कानून का असली काम समाज में दोशों के मरम्मत करना है दुर्भाग्य से प्राजीन समाजों ने अपने स्वेम के दोशों के मरम्मत के काम की कलपना की हिम्मत कभी नहीं की फलस्वरूब वे सड़ गए इस देश ने यूरोपियों की पोप की सत्ता को चुनावती देने की मांग से बहुत समय पहले चर्च संबंधी कानून और धर्म निर्बैक्ष कानून के बीच का संघर्ष देखा है काउटल्य के अर्थ शास्तर ने धर्म निर्बैक्ष कानून की नीव रखी भारत में दुरभाग्ये से चर्च सम्मंधी कानून ने धर्म निर्बेक्ष कानून पर विजय पाई मेरी राय में यह देश में सबसे बड़ी आपदाओं में से एक थी हिंदू समाज का प्रगती ना करना इस उधारणा की वजह से था कि प्राकरतिक कानून बदला नहीं जा सकता है सब्भेता एक सतत प्रक्रिया कभी नहीं रही यहां राज्ये और समाज थे जो एक समय में सब्भे थे समय के पाठे करम में कुछ ऐसा हुआ कि यह समाज स्थिर हुए और सड़ गए यह खुद भारत के इतिहास से साफ हो सकता है इसमें कोई शक नहीं कि भारत उन देशों में से एक है जो प्राचीन सब्भेता का दावा कर सकते है जब यूरोप के निवासी बरबर खालातों के तहट जी रहे थे यह देश सब्भेता की सबसे उची चोटी पर पहुँच गया था जब यूरोप के लोग मातर खाना बदोश थे तो इसके पास संसतिय संस्थाएं थी मैं एक समुदाय की ब्रगती महिलाउं द्वारा हासिल प्रगती के आधार पर मानता हूँ जो कोई भी निजी उद्यम और व्यक्तिकत लाभ की खोच पर आधारित समाजिक अर्थ व्यवस्था की व्यवस्था की कारे प्रणाली का अध्यन करता है उसे एहसास होगा कि कैसे यह विक्तिके अधिकारों का जिस पर लोकतंतर टिका हुआ है का अगर वास्तों में उलंगन ना सही नजर अन्दाज करती है कितने लोगों को जीवन जीने के करम में अपने अधिकारों को ट्यागना पड़ता है कितने लोगों को स्वेम को निजी नियोक ताउं द्वारा शासित होना पड़ता है भारत एक अजीब देश है और उसके राश्टरवादी और देशभक्त अजीब लोग है भारत में एक देशभक्त और एक राश्टरवादी वह है जो खुली आँखों से देखता है कि उसके अपने साथ ही मनुश्यों के साथ मनुश्यों जैसा वहवार नहीं करते लेकिन उसकी मानवता इसका विरोध नहीं करती वह जानता है कि बिना कारण के पुरुशों और महिलाओं को उनके अधिकारों से वंचित कर रखा है लेकिन यह मददकार कारवाई के लिए उनकी नागरिक भावना को चुभन नहीं देता है बहपाता है कि लोगों की एक पूरी श्रेणी सरकारी नौकरियों से वन्चित है लेकिन वह न्याय और निश्बक्ष होने की अपनी भावना को नहीं जगाता है भारत और समाज को घायल करने वाली सैक्डू बुरी प्रथाएं उसके द्वारा मनाई जाती है लेकिन वे उसे घ्रणा का अनुभव नहीं देती देशभक्त का एक मात्र रोना उसे और उसके वर्ग के लिए शक्ती है मैं खुश हूँ कि मैं देशभक्तों के उस वर्ग से संबंध नहीं रखता हूँ मैं उस वर्ग से आता हूँ जो लोकतंतर पर अपना रुख रखता है और हर रूप में एक अधिकार को नश्ट करना चाहता है हमारा उदेश्य जीवन के सभी ख्षेत्रों राजनीतिक आर्थिक और समाजिक में एक विक्ती एक मुल्य के हमारे आदर्श के अभ्यास्त का एहसास करना है वॉल्टर बगे होट ने चर्चा से सरकार के रूप में लोकतंतर को परिभाशित किया अबराहम लिंकन ने लोगों की लोगो द्वारा और लोगों के लिए एक सरकार के रूप में लोकतंतर को परिभाशित किया लोकतंत्र की मेरी परिभाशा है सरकार का एक रूप और एक पध्धिती जिससे समाजिक जीवन में क्रांतिकारी परिवरतन बिना रक्तपात के लाया जाता है यही असली परिक्षा है यह शायद सबसे गंभीर परिक्षा है लेकिन यदि आप सामागरी की गुण्वत्ता की पहचान कर रहे हैं तो आपको उसका सबसे गंभीर परिक्षन करना पड़ेगा हमें मात्र राजनितिक लोकतंतर से संतुष्ट नहीं होना है हमें हमारे राजनितिक लोकतंतर को एक समाजिक लोकतंतर बनाना है राजनितिक लोकतंतर तब तक नहीं रह सकता जब तक यह एक समाजिक लोकतंतर पर ना टिका हूँ समाजिक लोकतंत्र का क्या अर्थ है? इसका अर्थ जीवन का एक तरीखा है जो स्वतंत्रता, समानता और भाईचारे के इन सिथानतों को अलग वस्तों के रूप में नहीं देख सकते ये इस तरह से एक संग के रूप में है कि एक का दूसरे से तलाग लोकतंत्र के उदेशे को समाप्ट कर देगा स्वतंत्रता का समानता से तलाग नहीं किया जा सकता और ना ही स्वतंत्रता और समानता का भाईचारे से तलाग किया जा सकता है समाजिक संग के बिना राजनीतिक एकता प्राप्ट करना मुश्किल है यदि प्राप्ट हो भी गई तो यह उतनी ही अनिश्चित होगी जितना गर्मियों में एक पौधा जिसे हवा का जोका जड़ से उखार देता है मातर राजनीतिक एकता के साथ भारत एक राजे हो सकता है लेकिन एक राजे होना एक राष्ट होना नहीं है और एक राजे जो एक राष्ट नहीं है अस्तित्तु के संगर्ष में जीवित रहने की संभावनाएं कम होती है यह विशेश रूप से सकते हैं कि राश्टरवाद जो आधुनिक समय में सबसे गतीशील बल है हर जगां सभी मिश्रित राज्यों के विनाश और विगटन से खुद को मुक्त करने की तलाश में है एक मिश्रित और समग्र राज्यों के आंत्रिक पनुरुथान के लिए खत्रा बाही आकरमन में इतना नहित नहीं है जितना उसकी खंडिक खासी दबी और उसकी इच्छा के खिलाफ आयुजित राश्टिता में है आत्म सम्मान के गयमत पर जीना शर्मनाक है आत्म सम्मान जीवन में सबसे महतपून कारख है इसके बिना आदमी कुछ नहीं है आत्म सम्मान के साथ जीने के लिए कठिनायों पर काबू बाना पड़ता है केवल कड़ी महनत और नेरंतर संगर्श से ही शक्ती आत्म और मानेता प्राप्त करता है अमरसन ने कहा कि स्थिरता गधे का एक गुण है किसी भी विचारक को स्थिरता के नाम पर व्यक्त एक नजरिये से नहीं बाधा जा सकता है जम्मेदारी स्थिरता से अधिक महतवपून है एक जम्मेदार विक्ती को सीखे को अनसीखा करना बैशक सीखे को अनसीखा करने और अपने विचारों को पुनरगठित करने के लिए अच्छे और पर्याप्त कारण होने चाहिए पुनरविचार करने में कुछ अन्तिम नहीं हो सकता हम सबसे पहले और सबसे आखिर में भारतिये हैं जाती ही भारत को एक राष्ट बनाने के मार्ग में सबसे बड़ी रुकावट है अगर भारत को एक राष्ट बनाना है तो जाती को समाप्त करना होगा और इसके लिए जाती की शिक्षा देने वाले धर्म शास्त्र को डाइनामाइट से उड़ाना होगा मुझे वह धर्म पसंद है जो स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व सिखाता है वे इतिहास नहीं बना सकते जो इतिहास को भूल जाते हैं शिक्षित बनो, एक जूट रहू और संघर्ष करो बाबा साहब के इन विचारों को हमने वेलिवाडा और पराहया स्ट्रीट की वेबसाइट से साभार लिया है कुछ विचार हमने बाबा साहब की पुस्तकों से लिये हैं अंग्रेजी से हिंदी में इसका अनुआद मुकेश कुमार ने किया है जै भी झाल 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 झाल